नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। इस वक्त देश में लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा चुनाव के लिए तमाम पार्टियां यहां पर जो है तैयारियों में जुटी हुई है। इसी बीच हम बात करें सबसे ज्यादा विधानसभा सीट वाले राज्य की, उत्तर प्रदेश की। कहा जाता है कि दिल्ली के राजनीति का रास्ता उत्तर प्रदेश से ही होकर गुजरता है। बता दें कि आज उत्तर प्रदेश की यहाँ पर योगी मंत्रिमंडल का विस्तार हो चुका है और यहाँ पर चार मंत्रियों ने शपथ ग्रहण भी कर ली है, जिसमें कि om prakash rajbhar सुबह सपा के अध्यक्ष हैं, दारा सिंह के साथ यहाँ पर बात करूं अनिल कुमार और सुनील सिंह की, जो कि यहाँ पर टोटल चार मंत्रियों ने शपथ ली है, दो भाजपा और दो यहाँ पर nda के सहयोगी दल बताए जा रहे हैं। सवाल यहाँ पर यह है कि अभी भी चार मंत्रियों की जगह यहाँ पर खाली है। दूसरी तरफ बात करूं मैं यहाँ पर Apna Dal Sonelal की अध्यक्ष Anupriya Patel, जो कि केंद्रीय राज्य मंत्री भी है, nda के साथ गठबंधन भी है। एक दिन पहले उन्होंने यहाँ पर ये मांग करी थी कि जो उनके तेरह विधायक हैं उनको, उनमें से कम से कम एक से दो विधायक को मंत्रिमंडल में जगह मिलनी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर Apna Dal Sonelal के एक भी विधायक मंत्री को जगह यहाँ पर नहीं मिली है। आखिरकार क्यों, इसी मुद्दे पर चर्चा है और चर्चा के लिए खास मेहमान हमारे साथ अमन जी मौजूद है। अमन जी, क्या लगता है आपको कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल का विस्तार तो हो ही गया है, लेकिन Anupriya Patel के एक भी मंत्री विधायक को यहाँ जगह नहीं दी गई है, कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, जाहिर सी बात है और बड़े लंबे वक्त से इसको लेकर चर्चाएं थी कि कौन मुख्य जो मंत्री बनने वाला है, कौन जो है मंत्रिमंडल में शामिल होने वाला। आपको याद होगा ओपी राजभर कब से बैठे हुए इंतजार में कि मुझे अब बनाया जाएगा, अब बनाया जाएगा। अब जाकर जब लोकसभा चुनाव बहुत नज़दीक आ गए उस वक्त जाकर उनको मंत्री पद दिया जाता है। तो ऐसे में समझा जा सकता है कि किस तरह की उनके अंदर जो तड़प थी वो कहीं ना कहीं पूरी होती हुई नजर आई। और उन्होंने यहाँ तक कहा था कि अगर मुझे मंत्री नहीं बनाया गया तो मैं होली भी नहीं मनाऊंगा। अब खैर वो होली मना सकते हैं। इसके अलावा दारा सिंह की बात करें कि वो पहले सपा में थे, जीते हुए कह सकते हैं कि विधायक, उसके बाद bjp में आते हैं, उपचुनाव होता है उसमें हार जाते हैं, फिर एमएलसी बनाए जाते हैं और अब जगह अब जाकर उनको जगह मिलती है मंत्रिमंडल में। इसके अलावा बात करें साहिबाबाद के ही एक और विधायक हैं bjp के जो सुनील शर्मा हैं, उनको जगह दी जाती है और वहीं rld के जो अनिल हैं उनको भी जगह इस मंत्रालय में, इस मंत्रिमंडल में दी जाती है। और इन सब के बावजूद भी जो है चार अभी ऐसे कह सकते हैं कि महकमे हैं, मंत्रालय हैं जहां पर मंत्री नहीं है। तो क्या अब आने वाले दिनों में यहाँ पर और विस्तार होता हुआ नजर आएगा? क्या चार लोग और भी चुनकर आने वाले हैं? क्योंकि इसमें कई नाम ऐसे थे जिसमें आकाश सक्सेना जो रामपुर से आते हैं उनका भी नाम इसमें कहीं ना कहीं था, लेकिन फिलहाल उनको रोका गया है। अब जबकि चार पद खाली हैं और चार पद भर लिए गए हैं, तो क्या ऐसे में असंतोष पैदा नहीं होगा? जैसा आपने जिक्र भी किया कि Anupriya Patel ने भी चाहा था कि उनकी पार्टी के एक दो नेताओं को और जो है मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए। हालांकि उनके पति जो हैं आशीष, आई थिंक वो पहले ही मंत्री हैं योगी सरकार में अब, लेकिन वो चाहती थी कि उनके कह सकते हैं दल से एक आध आदमी को और भी मंत्री बनाया जाए, लेकिन फिलहाल अभी इसकी संभावना कम है क्योंकि हो सकता है लोकसभा चुनाव के बाद ही ये कह सकते हैं कि विस्तार होता हुआ नजर आए। लेकिन हाँ, ये जरूर कहा जाएगा कि ओपी राजभर के सहारे जो है एक बड़े वोट बैंक को साधने का प्रयास bjp ने किया है, यानी कि ओबीसी का जो वोट बैंक है वो अपनी तरफ लाने का प्रयास किया। अब इसमें कितना सफल हो पाएंगे, कितना मदद मिल पाएगी, क्योंकि ओपी राजभर ने सपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था, तो ऐसे में अब वो bjp के साथ आए हैं तो लोकसभा चुनाव में bjp को इससे कितना फायदा होगा ये देखना अहम होने वाला है। क्योंकि जब तक वो bjp में शामिल नहीं थे तब तक bjp के लिए अनाप शनाप बातें कहा करते थे, लेकिन अब जैसे ही bjp में शामिल हुए हैं तो क्या उनका इम्पैक्ट bjp को कुछ फायदा दिला पाएगा, हर किसी की नज़र इस पर लगी हुई है।
बिल्कुल, यहाँ पर देखिए अमन जी, देखा गया है कि यहाँ पर nda की अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश में तमाम जो राजनीतिक दल हैं छोटे मोटे वो जुड़े हुए हैं, लेकिन अभी यहाँ पर देखा गया कि सिर्फ चार मंत्रियों ने यहाँ पर जो है शपथ ग्रहण करी, जिसमें सुबह सपा अध्यक्ष अभी आपने बात करी ओपी राजभर की, जिसमें से दो भाजपा के हैं और एक यहाँ पर बताया जा रहा है rld के।
जी। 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 जी।
देखा जाए तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए यहाँ पर om prakash rajbhar लगातार मांग कर रहे थे, जैसे कि अभी आपने बताया कि उन्होंने कहा था होली नहीं मनाऊंगा, लेकिन यहाँ पर Anupriya Patel एक तरफ, दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो और भी कई ऐसे गठबंधन है जिनके मंत्रियों को आज जगह नहीं मिली।
जी। जी।
बिहार की बात करें तो बिहार में nda गठबंधन में टूट बताई जा रही है, क्या इसी तरीके से उत्तर प्रदेश के nda गठबंधन में भी टूट जल्द ही होगी?
देखिए, बिल्कुल आपने कहा कि गठबंधन में कुछ और लोग भी, जाहिर सी बात है कि rld को लेकर संभावना थी और ये कहा जा रहा था कि उनकी तरफ से कम से कम दो मंत्री बनने वाले हैं, लेकिन एक का ही नाम सामने आया है जो अपने आप में चौंकाता भी है कि क्या वाकई bjp अभी बहुत सोच समझ के कदम रख रही है, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि लोकसभा चुनाव होने के बाद ये जो दल हैं ये जो है निकल जाएँ, ये चले जाएँ, क्योंकि यही हाल bjp ने दूसरों के साथ में किया है, तो उसको भी कहीं ना कहीं डर इस बात का होगा कहीं ओपी राजभर अगर एक सीट उनको दी गई कहीं जीत के वो निकल ना जाए, इसीलिए तमाम सारी जो चीज़ें उनको होल्ड करके रखा गया है। और अभी भी चार ऐसे मंत्रालय हैं, चार ऐसी पोजीशन है जहां पर bjp आने वाले दिनों में हो सकता है कि वहां पर आ, कुछ मंत्रियों को आ, कह सकते हैं कि चुनाव करती हुई नजर आए, लेकिन फिलहाल इलेक्शन से पहले अब ये आखिरी ऐसा विस्तार था जो हमें देखने को मिला। अब ऐसे में Anupriya Patel क्या नाखुश रहेंगी, क्योंकि लगभग ये माना जा रहा था कि वो दो सीटें मिलने से भी संतुष्ट नहीं है। वो चाहती थी कि उनकी जो एक तो मिर्ज़ापुर है, एक दूसरी सीट जो सोनभद्र है उसको बदल के कोई और सीट उनको दी जाए, लेकिन अभी तक ऐसी संभावना नहीं है। कल वो आ, मुलाकात करती है, अमित शाह से मुलाकात भी होती है, जेपी नड्डा से भी उनकी मुलाकात होती है। अब इस मुलाकात का जो कह सकते हैं रिजल्ट है, नतीजा है, वो क्या रहने वाला है, क्या आने वाले दिनों में उनकी तरफ से या उनकी पार्टी की तरफ से कुछ और लोगों को भी मंत्री पद मिलेगा, ये अपने आप में देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है। क्योंकि यहाँ से अगर गठबंधन टूटता है, गठबंधन खत्म होता है, तो ये bjp के लिए बहुत मुश्किलों भरा हो सकता है, क्योंकि पूर्वांचल में Anupriya Patel हों, निषाद हों या ओपी राजभर हों, इन सब ने मिलकर कहीं ना कहीं bjp को मजबूती दी हुई है। अगर ये bjp से अलग हो जाएं तो ये मानकर चलिए कि bjp के लिए वहां पर मुश्किलें बढ़ जाएंगी।
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें यहाँ पर बढ़ जाएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं जैसे कि बात करी है कि sanjay nishad हो या फिर Anupriya Patel हो यहाँ पर या फिर ओपी राजभर हो, तीनों राजनीतिक दलों ने भारतीय जनता पार्टी को मजबूत किया है। रही बात यहाँ पर jayant chaudhary की, इस बार देखा यह जाएगा कि कहाँ कहीं ना कहीं jayant chaudhary के जितने भी यहाँ पर विधायक हैं, नौ विधायक यहाँ पर बताए जाते हैं अमन जी, jayant chaudhary के जो एक विधायक को जो यहाँ पर मंत्री बनाया, क्या वो यही बड़ा कारण है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो पूरा वोट बैंक है वो जयंत के पास आता है?
जी। जी। जाहिर बात है। और देखिए कहीं ना कहीं ये बताने का प्रयास किया गया है कि इसके सहारे कहीं ना कहीं जो bjp है वो, अ, rld समेत तमाम किसानों को और जो प-, पश्चिम यूपी में जो लोग हैं उनको साधना चाहती है। और यही, अ, कारण है कि rld की तरफ से भले ही अभी एक मंत्री, अ, बनाया गया हो, लेकिन ये संभावना ज़रूर है कि आने वाले दिनों में एक और मंत्री उनकी पार्टी से बनाया जाएगा। और अब लोकसभा चुनाव बहुत नज़दीक है, तो ऐसे में एक संदेश देने का प्रयास किया गया है, क्योंकि पश्चिम यूपी से अगर आप देखें तो साहिबाबाद से भी, अ, जो, अ, कह सकते हैं कि मंत्री बनाया गया है, तो वहीं rld से भी मंत्री बनाया गया है। तो इस तरह के जो कह सकते हैं कि यूपी के वो साधने का प्रयास किया गया bjp के द्वारा, लेकिन क्या वाकई राजभर का जो वोट बैंक है ये bjp में शिफ्ट हो जाएगा और क्या यहाँ से bjp को राजभर से खासकर कोई फायदा होने वाला है? क्योंकि यही राजभर थे जो bjp के लिए तमाम सारी, अ, कह सकते हैं कि, अ, बातें करते हुए नजर आते थे, ऊटपटांग बयान देते हुए नजर आते थे, योगी और मोदी को लेकर तमाम इनकी अनाप शनाप बयानबाजी होती थी। तो क्या अब ये खत्म होती हुई नजर आएगी? और क्या अगर वो लोकसभा चुनाव नहीं जीत पाते हैं, उनकी पार्टी का जो प्रत्याशी होता है, तो क्या फिर से एक बार वो यूटर्न लेते हुए नजर आएंगे? अभी कैसे कई ऐसे सवाल हैं जो आने वाले दिनों में उभर के सामने आएंगे। लेकिन हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि इससे कुछ ना कुछ हद तक तो, अ, यूपी में फिलहाल शांति की, अ, जो कह सकते हैं मंत्रिमंडल को लेकर पूरा मामला था वो शांत होता हुआ नजर आएगा।
बिल्कुल, यहाँ पर उत्तर प्रदेश में अभी तक जो यूपी मंत्रिमंडल विस्तार का इंतजार था वो मामला तो शांत हो चुका है, लेकिन अभी भी कुछ राजनीतिक दल हैं जो यहाँ पर कहीं ना कहीं नाराज होते नजर आ रहे हैं। सबसे अहम यहाँ पर जो है Anupriya Patel को लेकर कहा जा रहा है, क्योंकि आज सुबह Anupriya Patel ने मांग की थी कि उनके यहाँ, उनको यहाँ पे कम से कम दो मंत्रालय तो यहाँ पर मिलने ही चाहिए, लेकिन एक भी नहीं मिला। इंतजार है कि आखिरकार कब मिलेगा। आपको क्या लगता है इस रिपोर्ट पर? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर साझा करें और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।